प्रणाम दोस्तों, हमारे मानवीय जीवन में हमें अगर कोई रोग हो जाता है या तो फिर कोई शारीरिक पीड़ा हो जाती है तो ऐसे में हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं। यानी कोई भी अगर सिर दर्द हो, जुकाम हो गया है, कोई जानलेवा बीमारी तक भी अगर हम पहुंच गए हैं तो ऐसे में हम पहले ढूंढते हैं डॉक्टर्स को। तो जैसे हमारे मानवीय जीवन के लिए डॉक्टर्स की निर्मित हुई है, वैसे ही देवी देवताओं के समूह में भी एक ऐसे डॉक्टर देवता है, यानी जिसे हम जानते हैं धन्वंतरी भगवान। धन्वंतरी भगवान ये देवी देवताओं के चिकित्सक माने गए हैं। तो सिर्फ देवी देवताओं के लिए ही नहीं तो असुरों के लिए भी वो चिकित्सक थे, एक वैद्य माने गए हैं। तो धन्वंतरी भगवान ऐसे हैं जिनके स्मरण करने से, उनकी प्रार्थना करने से, उनकी साधना करने से कोई भी जानलेवा बीमारी हो या फिर जिससे हम भयभीत हो चुके हैं, ऐसे समय में ये हमें काफी ऊर्जा और शक्ति प्रदान करने वाले देवता हैं। तो जैसे देवी देवता और असुरों के कभी-कभी युद्ध भी हो जाते थे, तो ऐसे में ये धन्वंतरी भगवान ही थे जो सभी को अच्छे से दवाई देते थे और उन्हें कोई भी अगर कोई ईजा पहुंची है या तो फिर कुछ पीड़ित भी हो गए हैं तो ऐसे में उनकी अच्छे से उन्हें दवाई देने का काम धन्वंतरी भगवान करते थे। तो जैसे धन्वंतरी भगवान देवी देवताओं के लिए है, वैसे ही हमारे जीवन के लिए भी उतने ही महत्वपूर्ण है। तो धन्वंतरी भगवान की निर्मित कैसे हुई और वो प्रकट कब हुए? तो ऐसा माना जाता है, काफी पौराणिक कथाएं हैं या फिर हमारे वेदों में भी ये चीज लिखी गई है कि जब समुद्र मंथन हुआ था तो उसी क्षण जो चौदह रत्न निकले उसमें से एक हमारे धन्वंतरी भगवान थे। यानी वे जब प्रकट हुए तो प्रकट होते ही वे समुद्र में से अपने हाथों में एक अमृत कलश लेके निकले। यानी वो अमृत कलश में सारी ऐसी दवाइयों का ज्ञान था, सारी ऐसी दवाइयां थी कि जिससे कोई भी जानलेवा बीमारी हो या तो फिर किसी भी प्रकार का संक्रमण हो, रोग हो, कुछ भी हो, उससे वो अच्छे से निभा सकते थे। तो धन्वंतरी भगवान, जिन्हें हम डॉक्टर ही कह सकते हैं, तो आप सभी को पता है कि जब दिवाली शुरू होती है तो सबसे पहला दिन होता है वसुबारस और उसके बाद होता है धनतेरस। तो धनतेरस के दिन हम सभी धन्वंतरी देवता की पूजा करते हैं। जो लोग आयुर्वेद की पढ़ाई करते हैं या जो फिर आयुर्वेदिक डॉक्टर्स हैं या तो फिर कोई भी डॉक्टर धन्वंतरी भगवान की ज्यादा से ज्यादा साधना करते हैं या तो उस दिन उसकी पूजा भी करते हैं। तो जब हम धन्वंतरी जी की पूजा करते हैं, यानी हमारे धन्वंतरी भगवान की पूजा करते हैं, तो उन्हें भोग हम क्या दिखाते हैं? तो उसमें हम गुड़ दिखाते हैं, धने के दाने दिखाते हैं। तो ये सारी चीजें जो आयुर्वेद में लिखी गई है कि कौन सा प्रसाद दिखाना चाहिए जिससे हमें क्या फायदा हो सकता है, तो ये सारी चीजों का जो समूह है ये हमें Dhanvantri भगवान देते हैं। तो जब Dhanvantri भगवान की आप साधना करना चाहते हैं तो फिर आपके घर में कोई व्यक्ति ऐसा है जो लंबे समय से बीमार है, या तो फिर आप खुद भी ऐसे कोई रोगों से पीड़ित है, तो ऐसे में अगर आप ये Dhanvantri भगवान की साधना करते हैं तो आपको एक ऊर्जा प्राप्त होती है, एक ऐसी चेतना आपको मिलती है जिससे अगर आपके चेहरे के ऊपर अगर भय है या तो फिर आपके मन में भी कोई ऐसी विवंचना में आप है, तो ये सारी चीजें धीरे-धीरे कम हो जाती है। तो ये शक्ति ही हमें Dhanvantri भगवान देते हैं। तो Dhanvantri भगवान का कौन सा मंत्र है जो हम ज्यादा से ज्यादा उसका उच्चारण कर सकते हैं? तो बहुत ही सरल सा ऐसा एक मंत्र मैं आपको आज इस वीडियो में बताने वाली हूँ, जो मंत्र है ओम धन धन्वंतरये नमः। ओम धन धन्वंतरये नमः। ये मंत्र है जो आप ज्यादा से ज्यादा पूर्व दिशा में बैठ के, यानी आपका मुख होना चाहिए पूर्व दिशा में, यहाँ जहाँ से सूर्य भगवान जब सुबह आते हैं वही दिशा में अगर आप बैठ के ये मंत्र साधना करते हैं तो काफी आपको ताकत मिलती है और ऊर्जा मिलती है। तो Dhanvantri भगवान की साधना जैसे जैसे आप करते जाएंगे वैसे वैसे आपको उसके रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। ऐसे नहीं है कि एक दो दिन आपने मंत्र साधना की और फिर आपको सब चीजें मिल गई, ऐसा नहीं है। जितना लंबे समय तक आप ये साधना करेंगे उतनी ही ऊर्जा प्राप्त करेंगे। कोई भी रोग होगा तो उससे धीरे-धीरे मुक्ति पाएंगे। ऐसे नहीं है कि सिर्फ मंत्र साधना ही करनी है, आप अगर कोई चीज से बीमार है तो उसमें मेडिकली भी आपको जाना ही है, अच्छे से दवाई भी लेनी है। लेकिन जब कभी हम ऐसी विवंचना में हो जाते हैं या तो फिर हमारी जो मानसिक स्थिति है वो जब बिगड़ने लगती है, कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि मुझे ये चीज हो गई है या तो फिर बीमार हूँ, तो वे लोग अपना माइंडसेट चेंज करने लगते हैं। तो कुछ लोग जब बीमार हो जाते हैं तो वे अपने दिमाग से कभी-कभी कमजोरी महसूस करने लगते हैं, यानी वे सोचने लगते हैं कि शायद मैं ये पीड़ा में से कभी बाहर ही नहीं निकल पाऊंगा या तो फिर निकल पाऊंगी, या तो फिर मुझे कुछ हो जाएगा, या तो फिर मुझे कोई बचा नहीं पाएगा। जो ऐसे सारे नेगेटिव थॉट्स हमें जब आने लगते हैं तो ऐसे समय आप ये Dhanvantri की साधना कीजिए। तो धन्वंतरी देवता की साधना सुबह के समय करना जरूरी है, या तो फिर रात के समय भी आप कर सकते हैं, लेकिन आप अच्छे से शुचिर्भूत हो जाइए, स्नान कर लीजिए और पूर्व दिशा की तरफ मुंह करके बैठ के आपको ये मंत्र साधना करनी है। कितनी बार करनी है तो आप एक माला कर सकते हैं, एक माला से लेके ग्यारह माला तक कर सकते हैं। अगर पूरी माला करना आपको संभव नहीं है तो ग्यारह बार, इक्कीस बार तो आप कर ही सकते हैं। जब आप स्नान करते होंगे तो स्नान करते समय भी आप ये मंत्र की साधना करते हैं, ओम धन धन्वंतरये नमः, ओम धन धन्वंतरये नमः। काफी साधारण सा मंत्र है लेकिन काफी इफेक्टिव मंत्र है, क्योंकि जितना भी इसका अनुष्ठान आप ज्यादा करेंगे उतना आप अपने शरीर से, अपने मस्तिष्क से ऊर्जा प्रदान करेंगे। अगर आप बीमार नहीं भी हैं और आप अपने घर में सभी जो परिवार वाले लोग हैं इनके लिए अगर दीर्घायु चाहते हैं, यानी सबकी तबीयत ठीक रहे, सबको अच्छे से आशीर्वाद मिले, उनकी आयु लंबी हो, तो ऐसी सारी चीजों के लिए भी आप ये Dhanvantri भगवान की साधना कर सकते हैं। तो Dhanvantri भगवान ये भी विष्णु जी के ही अवतार हैं। अगर आप उनकी प्रतिमा देखेंगे तो उनके हाथ में एक अमृत कलश है जिसमें कई सारी वनस्पतियों का, आयुर्वेद का और कई सारी ऐसी रोगों के लिए रेमेडी वो अमृत कलश में है। तो अगर हम उनकी साधना करते हैं और उनका आशीर्वाद लेते हैं तो कई सारी ऐसी बीमारियां शायद हमें छू भी नहीं सकेंगी। तो जो भगवान देवी देवताओं का चिकित्सक है, तो क्यों ना हम ऐसे भगवान की साधना करें और कई सारी दवाइयों से हम मुक्तता पाएं। क्योंकि आजकल काफी ऐसा देखा गया है कि लोग इतनी सारी गोलियां लेते हैं, इतनी सारी दवाइयों का एक्सपेरिमेंट अपने खुद के शरीर पे करते रहते हैं कि जिसकी वजह से अगर कुछ नहीं भी हुआ है तो रोगों की शुरुआत होने लगती है। तो इससे अच्छा है कि हम अच्छे वृक्ष के नीचे जाके बैठ के साधना करें, Dhanvantari भगवान की साधना करें, मेडिटेशन करें। हमारा आयुर्वेद जो हमें सिखाता है, योग करना सिखाता है, ध्यान करना सिखाता है, मेडिटेशन करना सिखाता है, या तो फिर आराम से किसी अच्छी जगह जाके साधना करना सिखाता है, जिससे बिना गोलियों के भी हम अच्छे से पूरा अपना जीवन व्यतीत कर सकते हैं। तो ऐसे ही जो व्यक्ति बीमार है उनके लिए भी, और जो बीमार नहीं है और पढ़ना भी नहीं चाहते हैं, ऐसे लोगों के लिए ये Dhanvantri भगवान की साधना है। तो मंत्र आप सभी को पता चल गया है, ओम धन धन्वंतरये नमः। तो सिर्फ धनत्रयोदशी के दिन ही नहीं, तो पूरे साल आप ये मंत्र की साधना कर सकते हैं। और फिर मंत्र साधना करने के बाद आप बताइए कि आपको इसका क्या अनुभव आ रहे हैं और क्या रिजल्ट्स मिल रहे हैं। तो छोटे बच्चों से लेके जो वृद्ध हैं वे सभी व्यक्ति इसकी साधना कर सकते हैं। कोई अनुष्ठान करना चाहता है तो एक दिन से लेके 21 दिन का इसका अनुष्ठान है, कर सकते हैं, यानी 1, 3, 5, 7, 11, 17 और 21, इतने दिनों का आप अनुष्ठान कर सकते हैं। अच्छे से अनुष्ठान कीजिएगा और फिर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको क्या अनुभव आ रहे हैं। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में ऐसे ही एक विषय के साथ। तब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। तब तक ओम धन धन्वंतरये नमः।